नहूम अध्याए एक से तीन अध्याए एक एक नीनवे के विशय में भारी वचन एलकोश वासी नहूम के दर्शन की पुस्तक नीनवे के विरुद्ध परमेश्वर का क्रोध दो यहोवा जल उठने वाला और बदला लेने वाला इश्वर है यहोवा बदला लेने वाला और जल जला हट करने वाला है यहोवा अपने द्रोहियों से बदला लेता है और अपने शत्रूओं का पाप नहीं भूलता तीन यहोवा विलंब से क्रोध करने वाला और बड़ा शक्तिमान है वदोशी को किसी प्रकार निर्दोश न ठहराएगा यहोवा बवंड़ और आंधी में होकर चलता है और बादल उसके पावों की धूल है चार उसके घुलकने से महान सूख जाते हैं और समुद्र भी निर्जल हो जाता है बाशान और करमिल कुमहलते और लबानों की हरियाली जाती रहती है पांच उसके स्पर्ष से पहार काप उठते हैं और पहारियां गल जाती हैं उसके प्रताप से प्रित्वी वरं सारा संसार अपने सब रहने वालों समेथ थर्थरा उठता है 6. उसके क्रोध का सामना कौन कर सकता है और जब उसका क्रोध भढ़कता है तब कौन थहर सकता है उसकी जलजलाहट आग के समान भढ़क जाती है और चताने उसकी शक्ती से फटफट कर गिरती है साथ यहोवा भला है, संकट के दिन में वह द्रिलगर थहरता है और अपने शर्नागतों की सुधी रखता है आठ परंतु वह उमर्ती हुई धारा से उसके स्थान का अंध कर देगा और अपने शत्रूओं को खदेड कर अंधकार में भगा देगा नौ तुम यहोवा के विरुद्ध क्या कल्पना कर रहे हो, वह तुम्हारा अंत कर देगा, विपत्ती दूसरी बार पढ़ने ना पाएगी दस क्योंकि चाहे वे कांटों से उजे हुए हो और मदीरा के नशे में चूर भी हो, तो भी वे सूखी खूटी के समान भस्म किये जाएंगे ग्यारा तुझ में से एक निकला है, जो यहोवा के विरुद्ध कल्पना करता और नीच्टा की युक्ती बांधता है बारा यहोवा यों कहता है, चाहे वे सब प्रकार से सामर्थी हो और बहुत भी हो, तो भी पूरी रीती से काटे जाएंगे और शून्य हो जाएंगे मैंने तुझे दू, ख़ दिया है, पर अन्तु फिर ना दूंगा तेरा क्योंकि अब मैं उसका जुआ तेरी गर्दन पर से उतार कर तोड़ डालूंगा और तेरा बंधन फार डालूंगा चौदा यहोवा ने तेरे विशय में यह आग्यादी है, आगे को तेरा वंच न चले, मैं तेरे देवालियों में से धली और गड़ी हुई मूरतों को काट डालूंगा, मैं तेरे लिए कबर खोदूंगा, क्योंकि तू नीच है पंद्रा देखो, पहारों पर शुभसमाचार का सुनाने वाला और शांती का प्रचार करने वाला आ रहा है अब है यहुदा, अपने पर्व मान और अपनी मन्नते पूरी कर, क्योंकि वहोचा फिर कभी तेरे बीच में होकर न चलेगा, वह पूरी रीती से नश्ट हुआ है अध्याए दो, नीनवे का पतन, एक सत्यानाश करने वाला तेरे विरुद्ध चड़ाया है गर्ड को द्रिल कर, मार्ग देखता हुआ चौकस रह, अपनी कमर कस अपना बलबड़ा दे दो यहोवा याकूब की बढ़ाई इस्राइल की बढ़ाई के समान जियों कित्यों कर रहा है क्योंकि उजारने वालों ने उनको उजार दिया है और दाखलता की दालियों का नाश किया है तीन उसके शूरवीरों की धाले लाल रंग से रंगी गई और उसके योध्धा लाल रंग के वस्त्र पहिने हुए हैं तैयारी के दिन रतों का लोहा आग के समान चमकता है और भले हिलाए जाते हैं चार रत सडकों में बहुत वेग से हांके जाते और चौकों में इधर उधर चलाए जाते हैं वे मशालों के समान दिखाई देते हैं और उनका वेग बिजली का सा है पांच वह अपने शूरवीरों को स्मरन करता है वे चलते चलते ठोकर खाते हैं वे शहर पनाह की और फुर्ती से जाते हैं और काट का गुम्मत तेयार किया जाता है छेह नहरों के द्वार खुल जाते हैं और राजभवन गलकर बैठा जाता है साथ हुसेब नंगी करके बधुआई में लेली जाएगी और उसकी दासियां छाती पीटती हुई पिंडुकों के समान विलाप करेंगी आठ नीनवे जब से बनी है तब से तालाप के समान है तो भी वे भागे जाते हैं और खड़े हो खड़े हो ऐसा पुकारे जाने पर भी कोई मूह नहीं मोलता नौचांदी को लूटो, सोने को लूटो, उसके रखे हुए धन की बहतायत और वैभव की सब प्रकार की मनभावनी सामगरी का कुछ परिमान नहीं दस वह खाली, चूची और सूनी हो गई है मन कच्चा हो गया और पाउव कापते हैं और उन सबों की कटियों में बड़ी पीरा उठी और उन सबों के मुख का रंग उल गया है ग्यारा सिम्हों की वह मांद और जवान सिंग के आखेट का वस्थान कहां रहा जिसमें सिंग और सिंगनी अपने बच्चों समेद बेखर के फिरते थे बारा सिंग तो अपने बच्चों के लिए बहुत आहेर को फारता था और अपनी सिंग्नियों के लिए आहेर का गला घोंट-भोंट कर ले जाता था और अपनी गुफाओं और मांदों को आहेर से भर लेता था तेरा सेनाओं के यहोवा की यहवानी है, मैं तेरे विरुद्ध हूं और उसके रतों को भस्म करके धुए में उड़ा दूनगा और उसके जवान सिंग सरीके वीर तलवार से मारे जाएंगे, मैं तेरे आहिर को प्रित्वी पर से नश्ट करूंगा और तेरे दूतों का बोल अध्याय तीन उसती सुंदर वेश्या और निपुन टोनहिन के छिनाले की बहुतायत के कारण हुआ, जो छिनाले के द्वारा जाती-जाती के लोगों को और टोने के द्वारा कुल-कुल के लोगों को बेच डालती है पांच सेनाओं के यहोवा की एहवानी है, मैं तेरे विरुद्ध हूँ और तेरे वस्त्र को उठा कर तुझे जाती-जाती के सामने नंगी और राज्य-राज्य के सामने नीचा दिखाऊंगा छेह मैं तुझ पर घिनोनी वस्तुएं फेक कर तुझे तुझ शकर दूनगा और सबसे तेरी हसी कराऊंगा साथ जितने तुझे देखेंगे, सब तेरे पास से भाग कर कहेंगे, नीनवे नश्ट हो गई, कौन उसके कारण विलाप करे हम उसके लिए शांती देने वाला कहां से धूंड कर ले आएं आठ क्या तु अमोन नगरी से बढ़ कर है, जो नहरों के बीच बसी थी और उसके चारों और जल था, और महांद उसके लिए किला और शहर पनाह का काम देता था नौकूश और मिस्री उसको अनगिनित बल देते थे, पूत और लूबी तेरे सहायक थे दस तो भी लोग उसको बधुआई में ले गए और उसके निन्हे बच्चे सड़कों के सिरे पर पटक दिये गए और उसके प्रतिष्थित पुरुषों के लिए उन्होंने चिठी डाली और उसके सब रईस बेडियों से जकड़े गए ग्यारह तू भी मतवाली होगी, तू घबरा जाएगी, तू भी शत्रू के डर के मारे शरंका स्थान धुनदेगी बारह तेरे सब गड़ ऐसे अंजीर के व्रिक्षों के समान होंगे जिन में पहले पक के अंजीर लगे हों, यदि वे हिलाए जाएं तो फल खाने वाले के मुह में गिरेंगे तेरा देख, तेरे लोग जो तेरे बीच में हैं, वेस्त्रियां बन गए हैं तेरे देश में प्रवेश करने के मार्ग तेरे शत्रूओं के लिए बिलकुल खुले पड़े हैं, और रुकावट की छड़ें आग का कौर हो गई हैं चौदा घिर जाने के दिनों के लिए पानी भर ले और गड़ों को अधिक द्रिल कर की चड़ में आकर गारा लतार और भठे को सजा पंद्रा वहां तू आग में भस्म होगी और तलवार से तू नश्ठ हो जाएगी वह यलेक नामक टिड़ी के समान तुझे निगल जाएगी यद्यपी तू अर्बे नामक टिड़ी के समान अनगिनित भी हो जाए सोलह तेरे व्यापारी आकाश के तारा गंड से भी अधिक अनगिनित हुए टिड़ी चट करके उड़ जाती है सत्रा तेरे मुकुर्धारी लोग टिड़ीयों के समान और तेरे सेनापती टिड़ीयों के दलों सरीखे ठहरेंगे जो जाड़े के दिन में बालों पर टिकते हैं परंतु जब सूर्य दिखाई देता है तब भाग जाते हैं और कोई नहीं जानता की वे कहां गए अठारा है अशूर के राजा तेरे ठहराय हुए चरवाहें उंकते हैं तेरे शूरवीर भारी नींद में पढ़ गए हैं तेरी प्रजा पहारों पर तितर बितर हो गई है और कोई उनको फिर इकठा नहीं करता 19 तेरा घाव न भर सकेगा तेरा रोग असाध्य है जितने तेरा समाचार सुनेगे वे तेरे उपर ताली बजाएंगे क्योंकि ऐसा कौन है जिस पर तेरी लगातार दुष्टा का प्रभावना पढ़ा हो